सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जान लेवा है अभी इतनी जल्दबाजी किसमात की लेट हो तो क्लास मिस हो जाएगी पापा तुम्हारे लाड़ प्यार की वज़य से बिगड़ा है और वो रभी वो बस पढ़ो पढ़ो किरट लगाता है जबकि तुम्हारा बेटा तो स्कूल का नाम लेते तरवाजा बंत करके बैड़ जाता है अरे बस बस कैसी बात करता है, वो बिलकुल तेरे बाब जैसा है इसी बात का तो दुख है, वो कौन से कलेक्टर थे, उनकी क्वालिफिकेशन में भी तो जाड़ो लगी थी इसकी तम है, बेटा गनेश, कहा है रे, बेटा गनेश, हो, अरे कहा चुपा है भाई क्योंबे स्कूल चोर यहां छुपा बेठा, चल स्कूल बुखार है पापा, सच में बुखार है पापा अच्छा बुखार है, अरे हाँ, तुझी तो सच में तेज बुखार है ब्याज रखने से बुखार आता है करीला रहर रखने से चैनसर आता है अपने बाप को उलू gidebala अगर फीवा देखे अ Governor ने तो भला थे रहे होगा मेरा नहीं जब भी मैं तुझ से स्कूल जाने का नाम लेथा हूं तो तो इस कमरे में आके छिप जाता है उस रवी इसे कुछ सेख तभी तेरी अकल ठीकाने आएगी बापा क्या वो सचिन तेंडुल कर है जो उसे देखकर मैं कुछ सीखूं मैंने आपसे कितनी बार का आ है उसे मेरी तुल्ला मत करना मुझे स्कूल जाना है तो मैं जा रहा हूं ठीक है मैं एक बार सुधर जाओ ना तो सारी दुनिया मेरे नक्षय कदम पर चलेगी फिर अंकल सोचो आपके बेटों को कोई घास भी नहीं डालेगा यह भूलता तो गज़ा है मा जल्दी करोना मुझे खेलने जाना है सारे फ्रेंड्स मेरा इंदिजार कर रहे हैं बगल वाला रवी भी आ रहा है क्या खेलने वह बहुत बोर करता है मा देख बेटा अच्छे लोगों की संगत में अच्छी आदते सीखेगा और बुरे लोगों की संगत में बुरी आदते रवी पढ़ाई में बहुत अच्छा है और मन का भी अच्छा है देख बेचा तुम्हारी दोस्ती चाहे किसी से भी हो पर रवी से दोस्ती जरूर करना ठीक है ना अपने बाप से कह दे मैंने लात मारी है गणेश के साथ खिरने गया था क्या हाँ पापा अच्छे लोगों के साथ रहोगे तो अच्छी चीजे सीखोंगे बुरी लोगों के साथ बुरी चीजे सीखोंगे समझ गया अच्छे लोगों से दोस्ती किया कर आवारो लड़का है वो गणेश पापा ने बिल्कुल सही कहा था इसके साथ रहना ही बिकार है तुम्हें पता है पता है सर ठीक है बैठ जाओ तुम बताओ पता है सर बैठ जाओ हाँ तो बताओ वो सर तुमने कहा था पता है वो इसलिए कि आप बैठने के लिए कहोगे अच्छा ऐसा क्या चला हाथ निकार ये ले ये ले मुझसे जूट बोलता है रुक्ये सर रुक्ये सर हमसे ज्यादा मेहनतिया और कोई निये सर हम रोज सुबे पाच बज़े उठ ज लेता है सुबा से लेकर शाम तक ना कोई सोने देता है ना कोई खेलने देता है बस पढ़ाई-पढ़ाई का टॉचर करते रहते आज के दौर में हमसे ज्यादा मेहनति कोई है बताइए सर बताइए सर बहुत बखवास करने लग गया हो तुम अगर तुम में अकल होती तो उस रवी को देखकर सीख लेते तुम सर मुझे उस रवी से बिल्कुल कंपेर मत कीजिए जैसे कोई रवी नहीं आइस्टाइन हुआ जो सब इससे सीखने के लिए कहते हैं हुआ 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 है та कि इसने पत्थर बारा तूने तूने मैंने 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 एक पटका दूसरा पटका जातू बड़ा हो जाने पर तुझे सूच समय क्वापश हो करना है क्यों था पटका कुर पाट कुर बड़ खांच कुर पाट एई! माफे! क्या प्राट कि इसने की अवर प्राट कि इसने प्राट कर दो कारण असे कौन है क्या कर रहे हो उसे मारा क्यों ने बताओ मुझे रीजन बताओ मारने वाला मैं हूं मार खाने वाला वह है तो आप पढदने वाले काॉने है हमें तो बता होना चाहिए पता करके क्या करोगे गलती उस कियो तो उसे मारोगे बैं उसे क्यो मारूँया ठीक है, चलो मै गलत हूँ मुझे मारोगे बीचसे क्या पड़ी है तो बीच में उंख्ली क्यों कर रहे हो दिवाग खराब मत कर, चल निकल नहीं याँ से तो रुको बिटा, शान्त हो जाओ, थोड़ा शान्त हो जाओ देखो चाचा, जब रोना हो तो रो लेना, हसना है तो हस लेना, और जब मारना हो तो कियो बे, आइसे उठा के ले आएगा, तो क्या समझा मैं डर जाओंगा, अगर भाई को पता चला तो कोई जिन्दा नहीं बचेगा, समझ रहे हो ना तुम लोग एक-एक का कीमा बन जाएगा, बताए नहीं मेरा भाई को उना है, बंसी, बंसी लाल, मेरे भाई को धंकी देगा न, तुम सब की जान कहीं सम्झो यह यह ना तेरा भाई, आँख खोलो तो जिन्दगी, बंद करो तो मौत, चोट जोड़ो चोटी सी आई यह जिन्दगी, अगर जिन्दगी खुश से जीना चाहते हो, तो गाड़ी बंगले का शौक होना चाहिए, पैसे का जुनूम होना चाहिए, और पताए इनके अलावा क्या होना चाहिए, मुझ जैसे आदमी से डर, यह तेरे भाई के पास नहीं था, इसलिए बारक है, बारक है, बारक है, बारक है, इसे क्यों छोड़ दिया, उसकी जान तो कब के निकल शुकी? क्या हुआ, अभी तक नहीं मिला है, अगर मिले और बिकाओ हो, तो खरीद लो, अगर बात नमाने, तो डराओ उसे, और अगर तब भी नमाने न, तो मार दो, समझ गये न, चलब जाओ, तुम मेरी राणी, हाई डालिंग, बाहर निकल, चलब घर से बाहर निकल, अरे यार, यह फिर से शुरू हो गए, मार पीट करता है, तुझे पता है न, तुने किसके साथ मार पीट की है, मारने से पहले इनकौरी करते हैं क्या पापा, यह राजेश खरना का डायलोग है, त पता है, वो तेरा फोटो लेगा पूरे गवों में घूम रहा है, तो जाएगा, तो पिंट छुटागा, अरे किसी और से डर कर इसे क्यों भागने को कह रहा है, एक डम सही बोली बादे, जब यह पैदा हो तो इसे प्रसाद के रूप में माना और नाम गडेश रखा, पर आज पता चला है कि तो प्रसाद के रूप में एक साप है, घडेश, कितनी पार मैंने तुम से कहा है, मेरे बेटे को देखो, हैदरा माद में सौट्वरेन एंजिनियर है, पचास हजार की पागा, कार में घूमता है, वो भी एसी कार में है, बहुत जल्द अमेर का मी जाने अपने आपको देखो, इन गधों के साथ गोमते रहते हो दिन पार, जगडा करते हो लोगों से, तुम्हें बश्पन से समझाता आ रहा हो, मेरे बेटे से को सीखो, तुम नहीं समझाओगे, देखा, यह अपने बेटे की कितनी तारीफ कर रहे हैं, मैं भीक मांगता हूं कि तुम यहां से निकलो और मुझे श्राप मुक्त कर दो, अब ही बता देता हूं, मेरा बेटा ऐसा है करके आप, और मेरा बेटा वैसा है करके आप, डिफरेंसेस करन बन कीजिए, दोनों के बीच में कमपैरीजन करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे, मुझे देखकर कुछ सिखो, यह मिसाल बन कर दिखाऊंगा, चलता हूं, हूं, चल बहुत, अरे का भाग रहे है भाई अरे, अरे, बता तो कहा जा रहा है, है, हम गाउं से इतनी दूल सुस्सू करने आये क्या, नहीं बे, धूल चटाने आया हूं, अबे, वो तो ठीक है, लेकिन मुझे तो साथ में के चल, साथ, अरे, है, अब सही जाए, है, हम निपट ले, अभीर पुलिस पकड़ेगी तुझे, पुलिस के योर से अम अपनी पैंट के लिए कर ले, जाना यासे, मेरा क्या जाता है? हेलो, यहां मैं आ चुका हूँ और खाना भी खा चुका हूँ, और अब बस तेरा इंतजार है, जल से जल आ जा यार तू बच्ची को छोड़ शॉपिंग पर ज्यादा ध्यान है तुमारा क्या खुपसूरती है, उमलियों के निशान पड़ गए, वैसे टाइम पर आ गया इसलिए अच्छा वह आप अरे, बच्ची को बचाने के लिए तो कोई ऐसे मारता है क्या? अरे, बेंची गलती हुपी, सौरी बोल दे रहा हुँ, अरे, इंपर बोल दिया ना सौरी, अब क्या रुपैर पखुन क्या हुआ? अरे, सुन, लड़की सूलाज मत वरना कंप्लेंट देगी है, कंप्लेंट अरे, इंपर भाइस आप, अपने मेरी बच्ची को बचाया याँ अल्लाव फोन बाग में रखना और बच्ची को गोद में रखना, जा वयसे एंगलिश में माणफी को क्या गयते है, अब वे जॉर्य क्या हुआ क्या हुआ? अब आम सॉर्य आप पर और यह कितने गोलशुत है आप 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 आपका हूं अवपर यह लूट की ज़ली गई अर्य हुड वह लड़की का गई अरे वो उधर गई है, कहा गई? अरे ऐसा नहीं होता रुक जाओ ये गालपन निशान कैसा? वो रैशिस है भया इसे रैशिस कहते हैं क्या? बेरे सामने सच नहीं बोलोगी तो चलेगा पर जूट कभी मत बोलना वो क्या है न भया, ये छोटी बच्ची को बचाने के दूसरों के मदद करना अच्छी बात है पर अपनी हिफाज़त अंदेखा करना अच्छी बात नहीं है अंदर जाओ उससे बोलना क्या अच्छी तरस रहे हलो हलो, सरुजा अंटी है? हां, तुम करन हो एक बार गायतरी को बुला दोगी वो नहारी है प्लीज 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 अंटी बहुत अर्जन कामें अंटी प्लीज तुम्हारा ही फोन है हलो है, गायतरी, अब तक वही साबुन इस्तेमाल करियो क्या, बदबू यहां तक आ रही है उसकी एई, कौन बोल रहे हो तुम? अरे, मैं गणेश बोल रहा हूँ गणेश कौन मैं नहीं जानती टेंट मैं जिसने तुझा ऐलो व्यू कहा था, वही गणेश बोल रहा हूँ इडियट, उस दिन तुझे मना कर दिया था ना, तो फोन करके टॉर्चर क्यों कर रहा है मुझे? टॉर्चर नहीं कर रहा हूँ यार, थैंक्स बोलने के लिए फोन किया था थैंक्स क्यों? हाँ, फिलहाल तो मैं हैदराबाद आया हूँ और एक खूबसूरत लड़की को देखा है, फिक्स हो गया, उससे प्यार किया है और अब उससे से मेरे शादी होगी अगर तुम मुझे पहले हाँ कह देती तो आज ये लड़की मेरे हाथों से मिस हो गई होती ना, आज से तो मेरी लाइफ का टरनिंग पॉइंट शुरू हो चुका है, इसलिए तो तुम्हें थैंक्स कहने के लिए फोन किया था चपपल से मारों कि तुझे जो मदद तुमने की थी, उसके लिए तुम जाडू से मारो या चपपल से मारो कोई फारक नहीं पड़ता, चलो भाई, थैंक्स क्या का, कही तरह दिमाग तो खराब नहीं हो गया है अरे नहीं यार, कितनी खुब्सूरत है, दूसरों के लिए अपनी जान भी दे सकती है, अगर ऐसी लड़की मुझे मिल गई तो जरा सोच, वो मेरे लिए क्या कुछ नहीं कर सकती, वेक्स उसी से प्यार करूँगा, और उसी लड़की से शादी भी करूँगा लेकिन वो दुबारा मिलनी भी तुछ आईए, अरे जरूर मिलेगी यार, तुझे अपने उपर बहुत कॉंफिदेस है, मैंने आज तक जितनी भी लड़कियों को देखा सिर्फ एट्रेक्शन की नजर से दिखा, लेकिन इस लड़की को दिल से प्यार करता हूँ, फिक्स ह प्रियर उसका भी बत्तर, बड़ी नामचीन है, इस शहर की हर गली में उसकी चर्चा होती है, तुझे उस तरह उपर नीचे क्यों कर रहा है, जीम का पैसा बजाना चाहता है, और उपर नीचे दोड़कर मेरी सीड़ों को घिस रहा है, करे बाप में बना ये क्या ये और मोटर का भीकर तेरा बाप भरेगा, विजली के पोकट में आती है क्या बेर, ठंडी में पानी गरम करने के लिए अगर हीटर लगाया, तो उसी से जलाकल मार देती है, जानना चाहते वो क्या करती है, आहां, मैं आउंगा ना, कोई चिंत आ नहीं, क्यों रे फटी पिन मैने से किराया बने के लिए कह रही हूं, तो बहाने बना रहा है, अपने बापनी जागी समझ के रखी है, कल इस वक्त तक रेंड और करेंड का बिल नहीं बरा तो, कपडे उतार कर बाजार बे खड़ा कर दूँगी, तू मेरे को नहीं जानता है, पताए मेरा नाम क्य सुनते ही, सारा शहर कापने लगता है, तू का सटक राएं बे, कहीं नहीं जा रहा था दीदी, बस बाथरूम लगी थी तो, तू मुझसे मजा कर रहा है, हड्यों को चूर चूर बना के रख दूँगी, ऐसा लगता है कि कॉंगो किसी ने डेकोरेट कर दिया है, मैं तो यह उठा कर लाया, यह मेरे दोस्त है, गाहों से आ है, दो दिन में ही चले जाएंगे, ए, लेराई ठीकाना नहीं है, उपर से इन दोनों को भी उठा कर लाया, इसके पैर भी कितने खूब सुरत हैं, कि अदर बॉर करके मुझे चांस मार रहा है, अदर चला गया, सारा मूड चला गया, तेरी तो, आगर और ऊची आवास की ना तूने, तो तेन इस सुमान काट के रगोंगा, वो नहीं तो यह मिलेगा, यह नहीं तो वो मिलेगा, और वो नहीं मिला दो कोई और बकरा मिलेगा, यही सोचकर तुझे इतनी चर्वी चड़ गई है, क्या तAy चोड़ मुझा चोड़ मुझा इसे नहीं चोड़ेंगा रोग चला यह माचीज की डिपी जैसा घर जिसे तू पहले सके रही है और तू उसकी महारानी है हमारे यहां तो मुर्गियों का घर भी इससे बड़ा होता है समझ गई तू तू क्या देखेगी मुझे बोर्ड पे त तुने यह सब कुछ के किया है चोड़ मुझे बैटना यहां पे बैटना यहां करेगी मैं जाकर करके देखता हूं तू यहीं बैटना चल रही चल रही चल अच्छा सबना देख रहा था पता नहीं कहां गई मेरी डार्लिंग अरे अपनी डार्लिंग तो यही है अब अब बहुत हो गया मकान की बाल की नो तो हम जैसे मासूमों पर अत्याचार करोगी आस तक गर्मी में फैन के लिए और ठंदी में गरम पानी के लिए तरसते रहे हैं हम और पर टाइम पर किराया देते रहे हैं और तुम्हारी गालिया भी बर्दास्त करते रहे हैं लोग आज हम लोगों की फ्रेश्टेसन बाहर निकली है ज्यादा बहुत की तो काट कर रख दूँगा आज से तुम सब की जिन्दगी बदल गई है आज से टेडर के रात को बीर पीने की और इस मोटी के सोने के बाद अपनी गर्लफेंट को चोरी-चोरी लाने की ज़रोत नहीं है बिजली हमारी महनत हमारी रेंट हमारा और पैस्ता ये मोटी करेगी क्या आज मेरे अंदर की आग भड़क उठी है आज मैं ये ऐलान करता हूं कि मैं इस मोटी का कोई भी हुक्म कभी नहीं मानूंगा तु अजगला फाड़कर चिल्ला या धर्ती फाड़कर चिल्ला रिष्टेदारों को बुला या मोहले वालों को बुला चाहे तु गुंडों के साथ आया चाहे किराय के सट्टूं के साथ आज तुम्हारा घर खाली करके रहुआ सम्झी गाव करना दीदी, माफ करना असल में यह इसे कहना चाहिए, यह सब तेरी वज़े से हुआ, तेरा किया धरा है, देवी की तरह दिखने वाली हमारी दीदी को, मैंने इतना भला बुरा कहा, इतना ही नहीं मैंने हाथ भी उठाया, मुझे यह हाथ नहीं चाहिए, नहीं अब यहाँ पर हम किस मुह से किराये पे रहेंगे, चल बेटा, रुख जा बेटा, रुख जा, मुझे पता है तुम अच्छे हो, सब कुछ इसका किया धरा है, मुझे पता है बेटा, यह सब लोग, यह सब लोग बहुत हो रहे है, मुझे पता है, तुमें कही जानी के जोर पेटा आज से यह पूरा मकान वहां रहें तुम्हारा यह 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 समूटी बेटा खुश रहें ना का शेया ना फिछ रहें न है जलता हूं चलता हूं ने रोग्जा तू का चुपचप खिसक राए बे कपड़े धोने दीदी तो सब के सामने बहुत बड़ी बड़ी डिंगे मार आ था ना तू मुझे कुछ याद नहीं आ रहा है हां नहीं आ रहा है मैं यादी नहीं हुआ है मुझे माव कर दो दीदी प्लेश चहरा नूरानी है कोई नसानी है दुनिया तेरी दीवानी है दीवानी है रबा रबा है ये इश्क का जादू इश्क इश्क है कर दो कि आदमी को आसपास के एरिये में देखा क्या तुम नहीं देखा क्या तुम नहीं अब पहचानो तारी कि सारी बुर्के में अब कैसे पता करोगे कि तुमारी वाली कौन है जो सच्चा प्यार करता है ना वह उसकी आँखों में देखकर पता कर लेता है कर देखकर पता नहीं चल रहा है अब है तो चुबैट उसके चपल से पचाने की कोशिच कर रहा हूं तुझा अपना काम कर वही है मेरे डार्लिंग इस तुझा इस अपने को आपने कर देखा है नो सर नहीं देखा है क्या भाई साम अब शर्मों के विलें की तरह फोटो लेके ढूंड रहे हैं आप यह ट्रेंट तो आउट्डेटेड हो चुका है आजकल फेस्बूक है ट्विटर है यह सोशल साइच गौच हुद है इन पे फोटो डालो जल्दी मिल जाएगा सुन रहा है भाई फेस्बूक और ट्विटर की बात कर रहा है वह आदमी यह सब क्या होता है भाई हाई गाईज के नाइज जॉइन थैंक यह नाइस तेस्ट तुम कोच फेस्बूक और ट्विटर की बात कर रहे था है क्या है यह जरा वह फोटो तो दीजी दीजिये तो आपका नाम क्या है जटका स्रिधर ओके वैसे आपका इस आदमी से क्या रिलेशन है रिश्ति में आप इसके क्या लगते हैं किलर मडर करना अगर वो मिल जाये तो आर यू जोकिंग वैसे भी सब चीजे सोचल साइट पर नहीं डालते हैं इसलिये तो हम फोटो लेकर इसे ढूंड रहे हैं अज़िए गॉट रहे हैं आई नो फेस्बुक आई नो जुकरबर्ग आल्सो जुकरबर्ग फर फिल्म बनाने वाले डेविड फिंचर को भी मैं चानता हूँ देखो इसके बाद भी तुम्हारी जिंदगी में कोई दूसरा बॉइफ्रेंट आएगा ही उसे भी समझा देना बीना मांगे राय ना दे अरे बाप्रे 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 मैंने सुचा सौट्वेर हाँ पिक्चर में देखाए कि किसी पप की तरह होगा ये दो आसमान से भी उचा है भाई उपर जाएगे कैसे तुन्हें जो पसंद की इकना मुझे बात अरे रे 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 जरा यहां की रंगीनिया तो देखो संदी कर जाएगी मेरी तो अरे तेरे तो क्या बात है एंए ऐसे क्यों कर रहे है अंदर गुस्राओ फरेल मुझे घुसने दे बात में तू खुशने । पश् संद यथा कि अधार चलो तो काम के लिए आया हूं कि अरे बाद तो सुनो अ अधार अधार कि कुछ भी करके नौकरी तो हासिल करनी होगी लेकिन करेगा क्या जब सही रास्ता ना मिले तो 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 अब मेरे डाट साइंटिस्ट है बंदर इतने गुलाटिया क्यों मारता है इसकी उन्होंने खोज की सच में मेरे डाट भी साइंटिस्ट है उन्होंने क्या क्या खोजा था अब पहले यह बता अंदर हुआ क्या बोलते हैं इंग्लिश में बात है जब अमेरिका में हो तो ठीक है इंग्लिश आनी चाहिए इंडिया में क्या ज़रूरत है विल्कु सच है इस बारे में हमें पीम से बात करने चाहिए आता हूँ चल कोई इंग्लिश भुक खरीते हैं यार क्या अभी के भी सब सीख लेगा काम सूत्र की कहानी यह यह नहीं है और भी यह क्या है देखता हूँ अब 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 भारत अब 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 मतलब होता है भाई अब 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 और दो को?? I love you I love you I love you very much very much How to How to Tell in English Tell in English TELL TELL wow I love you very much How to टेल इन एंग्लिष्टेल आईल लवीवेरीमच हवा टो तल इन इंगिलिष्टे आईल ईफुलेरीमच यूगेरमच ह्व टेल इंग्ल इंग्लिष्टेल आइस को लेगेदिंउ धयर हंदे भाई यही कि भगवान आपको तरक्की देश जूट मज बोल मैंने सुना है अरे बगवास मत कर देख आगया तेरा भीकारी कुछ तो देदो ना गुछ तो धरम करो ना कुछ को देदो ना देदो अपे शौले मैंने I love you का भी नहीं इससे पहले यह लड़की हसी इसका मतलब यह फस गई है भाई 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 लगाई भाई देदो ना इसकी हसी पर मुझे कुछ शख हो रहा है तु जलता है मुझसे, एतने खुबसोरे लड़की मुझपे लाइन मारती है ना इसलिए तु जल रहा है, एक नमबर का भिकारी है तु I love you very much how to tell in English, जै ए तु बदकरता है ए तेरी बुरुके वाली बस में चड़ गई? अरे वो तु जारी है, जारी है सुन तो I love you very much, how to tell in English, tell ये सारी बाते मुझसे क्यों पूछता है, जा जा, सिखाने वाले बहुत सारे है जिए क्या होता मैंने, एक दम सेम टू सेम बताने के लिए बने उचेट सब के सामने गठा बना दिया अरे आप अरे तो अरे वारे वारे तो जोब के लिए लड़की के लिए जोब के लिए जरूरी बात है, द्यान से सुनुगा, चल बोल, अपने एरिया में एक आदमी आया है, उसके सिफारिश से लोग बड़ी से बड़ी कंपणी में भी जोब पा जाते है, तुम अपने गुस्से को काबू में करके उससे मिलो, तु दो क्या सोच रहे हो? तुछ ही बोल रहा है, फिर भी तुझे मारे बगेर तो नहीं छोड़ूँगा? जर देखने लिए, जर दुखाव दाएं! हुआ हुआ है इनकी भाशा समझने के लिए मुझे इन में से किसी के गरे लगना हूँ हां ये मिला है सही बंदा जिसके गले लग सकता हूँ अगर यहां जीना है तो जूट बोल कर और दुनिया को उल्लू बनाकर ही जिया जा सकता है तो मैं चाहता हूँ कि आप मुझे भी अंबानी बना दीजिये अगर सबको उल्लू बना के और जूट के साहरे जीना है तो यह पूझा पाठ किसलिए आप कौन है सर? मैं एलियन, दूसरे ग्रह से आया हूँ, पर मैं किसी के भी गले लगकर उसके हाव भाव, उसकी भाशा, वृत्ती, प्रवृत्ती, सब कुछ जान लेता हूँ मेरे गुरुजी, आपको देख करी मुझे डर लग रहा हूँ, मीरे अंदर की सारी बाते आपने ऐसे जूकर ही जान लिया है तो मैं चाहता हूँ कि आप मेरे टार मन जाईए, कहीं ये पार्ट्न बनने को तयार हैं, पार्ट्नर बनाया है, ठीक है, आज से हम पार्ट्नर तो ठीक है 50-50 नो उसकी जरुवत नहीं है बस मेरा रिमोट ढूड़ दो और मुझे कुछ नहीं चाहिए स्वामी आप मेरे लिए गुरू समान है आपकी हर बात में मानूंगा और उसी दिन से आप जैसों की मदद करते हुए मैं अपने रिमोट को ढूड़ रहा हूं पिक्चर का नहीं दी मेरी थीम पर फिल्म दे दी लगता है यह धर्तिवासी दूसरों की मजबूरी का अच्छी तरह से फाइदा उठाना जानते हैं बाइदेवे बताओ बेटी तुम्हारी क्या प्रब्लम है सर यह आप मुझसे पीछा छोड़ाना चाहता है सर मैं सह नहीं सकती इसलि किस लिए दिल की धड़कन सुनने के लिए स्टेथोई स्कोप चाहिए होती है पर उसकी आवाज सुनने के लिए हग करनी पड़ती है आजाओ आओ कम आन यह क्या कर रहा है कम आन लगता यह हमसे भी गले मिलने वाला है यह सब करना पड़ेगा सच्चा ही तो यह है कि तुम क्योंकि तुम्हें एक नया बॉइफ्रेंड मिला है और वो इससे भी जादा अमीर है है ना येस यूर राइट ठीक है कोई बात नहीं रेसेप्शन पर फीज भढ़के जाना इससे तुम्हें एक हफते में छुटकारा मिल जाएगा ओके सर गो कल तुम मुझे पॉस्टनली करता हूं उसके बाद कुछ करता हूं उसके बाद कुछ करता हूं नौट नौट नौव कल रात में डिनर के बाद डिनर बोलके पाल्टी के नाम पे पताने कितने का बिल भाड़ेगा क्या हुआ सोचर बिल भाडूंगा मैं इस ग्रह का नहीं हूं दूसरे ग्रह से आया हू वह पार्टी भी मेरी होगी और उसका खर्चा भी यह क्या यह दो मेरे दिल की बाद चाम कर दो कल रात मिलते हैं जरूर आना इसके बाई भाई आज के दिन कम से कम सही पहचानना आज तो किसे भी हल में मिस होने का चांस ही नहीं है वो इसकी तरब देखती नहीं और यह उसे ही ढूंडता रहता है इस टेंशन में मैं सिग्रेट पी रहा हूँ सुनो बेटा सिग्रेट पीना सेहत के लिए हानिकारक है हैं री कहा रहा हूँ उंकल बार ही तु फेक रहा हूँ क्या पागला जड़ा सुनिया एंकल कि दो देखता हूँ कैसे पहचानता है यह वो गडेश तेरे लिए एक छोटा सा टेस्ट है यह जो ग्रूप आ रहा है ना इसमें तु अपनी वाली को पहचान ले मैं मांजाओगा कि तेरा प्यार सच्चा है हाँ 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 माप रे बाप मेरी वाली तो दिखाई नहीं दे रही है है रचाना चैन। अबरे वाली तो दूट के दारें हाँ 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 यहार वैसे तुने उसे पैचाना करते यार इसकी आखों में मुझे मेरी दुनिया दिखाई दे रही है इनको देखकर तो मुझे मेरी बीबी याद आगे वो हूब हूँ इनके जैसे दिखती थी चुपइड क्या हुआ यहीं बार का है तुमसे मेरा पीछा मत करो आज की बाद मेरा पीछा किया तो तुम्हीं चपपल से मारूगी मैं तुमसे प्यार करता हूँ I love you कहने आया हूँ इसके लिए भी मारोगी मुझे देखो प्यार का मतलब होता है जिन्दगी भर साथ निभाना कुछ वक्त का टाइम पास नहीं होता लड़की की खुशी चहने वाले को ही असली प्रेमी कहते हैं डोंट एवर शो मियो पेस अगेर अबे गरेश देखने में सौफ देख रही थी लेकिन है बड़ी कड़क इस रस्ते पूस लड़के की क्या दुलाई कर दी उसने मुझे तो लगता है कि इसने गलत लड़की चुन ली है अबे गरेश तू बाल-बाल भजिया वेटा वरना उस लड़के की जगा तू होता मैंने कुछ कहा जा यह यह सब छोड़ दो मेरे सबसे फूस और चिंगारी साथ नहीं होनी चाहिए वरना आग लग जाती है बहतर है कि तूसे भूल जा भूल जा उसे हुआ है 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 क्या हुआ यार क्या हुआ अब साले एक बार फ्लैश बैक में जाके तो देख है प्यार का मतलब होता है जिन्दगी बर साथ निभाना कुछ वक्त का टाइम पास नहीं होता ओ उपर क्या है बेर मेरे डालिंग ने कहा कि प्यार किया तो जिन्दगी बर साथ निभाना चाहिए मतला उसका भी अब तक कोई बॉइवरेंट नहीं है आज तक जितने दिन मैं उसके पीछे भागता रहा गाना गाता रहा बदले में उसने उस लड़के को पिटा लेकिन मुझे नहीं पिटा मतलब यह लड़की अपने से पठ गई है अपसे अपने को इंग्लिश सीखने की कोई ज़रूरत नहीं है देखला कल सुभा उठकर फ्रेश होकर एकदम जगडा करेए हैं क्या बोला दू dancing वाद क année लड़क्य को चड़िए से कंवारे हो कहा तुम्हारा इसे दोषा secular इंव неп binding क्या कहा चो लड़की की खुशी चाहता है वही असली प्रेमी होता है ऐसा ही कहाता ना? अगर तुम खुशी से रहना चाती हो तो यह तुम्हें डिस्टब क्यों कर रहा है कहता है असीड तुम्हारे उपर डालेगा तो फिर मेरा क्या होगा? हां? मारो इसे मारो इसे एसीड फेकेगा एक अधीड पेके हो तुम्हे थे महारेख पेचे पुटकर एकरी है तुम्हे तुम्हे मिस्टर गूगल जूत हलाइभ मिस्टर गुबिल सभी और आगें है वैर वेरी गूद वेरी गूद वेरी गूद चलो पाघी शोर गरें लेकिन सरो यहा ना बियर दीख रहा है ना बिर्णी दिख रही है पार्टी मेरे tailor मैं तुम सबसे कुछ कहूंगा तुम लोग वैसे करते जाओगे और पाटी आगे बढ़ती है ओके अब मैं जैसे कहता हूँ ऐसा ही करो ऐसे फिर ऐसे अब हाथ सीधे आगे हाथेलियां उपर अब उगली उठाओ अब सब लोग क्लॉक वाइज मेरी तरह घूमों यह तो हम लोगों से योगा करवा रहा है कुछ लोग खाने से पहले भगवान के पैर पढ़ते हैं यह योगा करा रहा है और क्या अपनी अपनी स्टाइल है बिल्कुल सही करे हो भाई आज तुम्हें पेट भरके खाऊंगा प्यूंगा तर गूगल सार और कितना घूमेंगे पेट में चुह दोड़ रहे हैं सार तुम्हारे पेट में दोड़ रहे होंगे लेकिन मेरा तो पेट भरने वाला है येस ये कैसे हो सकता है दारू कहा है खाना कहा है दारू खाना टिक्का कबाब सब कुछ कॉस्मिक एनर्जी में ही है कॉस्मिक एनर्जी क्या है येस कोस्मिक एनर्जी को ही ग्रहन कर सकते हैं जितना चाहिए उतना खाई ये पीजी ए नाची और आइश की अरा साय मेरा पेट तो बिल्कुल भर गया है मेरा पेट तो कल के लिए भी भागया अभे बलना कास्मिक एनर्जी में इसका जैसा फिल मिला आप मुझे नहीं चाहिए सर बिना पैसे करिद किये आपने हमको पेट पूचा जिखा दी आप तो ग्रेट है सर। अब अच्छा खारा कि लाया आपने अन्न दाता सुखी भावा सुखी भावा इतना ही नहीं सर आप हम जैसों को नौकरी दिलाने वाले भगवान ही हो सर। फिर स्कैनिंग शुरू करते सबसे पहले मेरा दंबर रुक जाओ तुम हग के लाइक नहीं हो तुमें सिर्फ टच करूंगा अब तूम आओ तुम आओ तुम असिस्टेंट डिरेक्टर हो स्टोरी नेरेट करनी नहीं आतु तुम्हारे दुख के दिन बीद गये तुम शूर शॉट डिरेक्टर बनोंग अब जरा तुमा ना हाथ दे ना कूल में तुमने किसी से लड़ाई की उसे चैलेंज देकर तुम यहां आ गए करेक्ट सर अम आ राइट आपने बिल्कुल सही कहा सर अब क्या सर आप ही को हमें कुई रास्ता दिखाना होगा ओके ओके पैसे तैयार रखो ओके सर राइट ओ जब वो स्कैन करें थे तब तु क्या सोच रहा था बोल ना बोल ना सोच क्या रहा था वांटेट फिल्म में आशा के पिछे तो गेंडे गुमते हैं यह बिल्कुल वैसा ही दिखता है यही सोच रहा था मैं जिस तरह प्रजा की सेवा करते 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 कुमारी टेरेसा दुनिया के लिए मदर टेरेसा बन गई ठीक उसी तरह मैं भी सभी नौजवानों की दिल से सेवा करते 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 यह चोटा सा पोसानी दुनिया के लिए फादर पोसानी बनना चाहता प्यार है वो देखो, वही है पोसान, तुम सबको नौकरी देने वाला आसा है, गुरुजी, गुरुजी, अगर खबर की होती तो मैं खुदी आपको बस गुड के चला आता, आपने तकलीफ क्यों की, तकलीफ नहीं है, इसलिए तो मैं यहां आया हूँ, धर्ती वालों की यही बात मु मिलेगा ना, जरूर मिलेगा गुरुजी, आपका रिमोट दो मिलके रहेगा, चलिए ऑफिस में चलके बाद बताईए आपको कहा नौकरी चाहिए, विप्रों में नौकरी चाहिए, नासा में नौकरी चाहिए, इस्रों में नौकरी चाहिए, या सत्यम में नौकरी चाहिए सर सत्यम महेंद्रा में दिला दीजिये ना बिलकुल मिल जाएगी तुम सबको कल बैक डोर से एंट्री करवा दूगा क्यों चलेगा ना हमारी एंट्री बैक डोर से क्यों करवाएगा आगे दर्वाचा नहीं है क्या अब गदे बैक डोर का मतला पीछे का रास्ता नहीं होता बलकी रिश्वत देकर सिफारिश के साथ जाना होता है आप आने गुरुजी निकालना तू भी निकाल सर लाको दे रहे हैं विश्वास कर सकते हैं ना क्यों दे रहे हो ठीक है जाओ निकलो विश्वास करने की ब्लेस मी गुरुजी इसी लिए मुझे धर्तिवासी बहुत पस्राइब गुरुजी क्या पंचलाइन मारी है सच्वे क्या सॉलिट पंचलाइन है अब तुम सब जा सच्छे एक नट सर वहां हमें करना है क्या होगा सब अरे शेखर उस रवी से भी अच्छी सेलरी और उसस अबने लाइब सेटल याण जाचलाइ इस चल चल दृड खासते कुछे दो भाई अ तो यह भी टपक पड़ा मैं उस लड़की का भीचा कर रहा हूं और तु एकल हम लोगों का भीचा कर रहा है और कोई काम नहीं है यही तो मेरे काम है तेरी अब शेर में भीक मांगने की कोई जगर नहीं छोड़ी किया तूने इतने पैसे कमा रहा है करता है क्या उसका यो मैनेजर सब कुछ ठीक चल राया ना तुमपर भरोसा करके मैंने तुम्हें ये काम ठोपा है ठीक से करना है तो जाओ कुछ तो देतो भाई, बगवान पे नमपे देतो वेश, तेरी बुर्का वाली हाँ, याँ याँ, लेकिन जागा रही है याँ, वहाँ गुछ रहा है, लेडिस टॉलेट है, चपल खाएगा इसको देखा है वस्याई है अई मेरी डालिंग का जा रही है, चाल चाल देख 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 सन्नी लियोनी, पस्वीर कितनी बड़ी है, क्या बात है इस पोजिशन में मैंने आज तक किसी पेशेंट को नहीं देखा ये दवाई लेकर आई है भाई, जिस आद्मी को हम ढूण रहे है, वो यहीं पे है, हॉस्पिरल में आजा भाई आई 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 मास्क निकालना ही काफी इसके सेंस काम कर रहे है मेरे मारने से मर जाना चाहिए, और ये अभी तक बचाए वो और अच्छे दिन तक नहीं उठेगी साथवे दिन उससे होश आएगा और ये तुरंट मर जाएगा इसे कहते हैं असली पावर हमारे काम में कुछ कैलकुलेशन होती है उस कैलकुलेशन को ब्रेक करके अगर कोई बच गया तो मुझे धर लगता है लग रहा है कही मैं मडर करना तो नहीं भूल गया चल तुझे नहलाता हूं करेंट लगता हूं तो कर दो झाल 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 बहुत दिश्टर्ब किया तुने अब इंच्वाय कर अपनी मौत को अब आपनी डीटेल तो में तुछे बाद में बताऊंगा पहले अधुरा काम पूरा कर ले अब बाद में अब पुने कुछें अब अब दो ऩड्सक्रोब टेफ़ एफ एज एफटे फटेंगा एप एफ टेना एफ एफड़ कि एफ़ एफग्टें लिए एफ़िक एफ़ीडें़ एफ़инки हीने एफ़ने एफ़कें एफ़केंगा कि एफ़ीजेंगा झाल वो ऊवर लया चुटा मैंज़ यो टाहर अगला लिडता अवारे अपनाविद खिर्णाव मैंचे हो ये चाहरे वारे यूरा वारे वाइव ने श्वरा ये ओनाव मैं अईया वर जाला वा हाई नाव ये वारे वारे रहे वे वेक्ष्षप्फ है। या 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 झाल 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 एल जाल झाल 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 पाटि जो अपने खूने कशसरी आया हूँ, और नहां किसी मुणरी आएँ कशप़जारी कंटे से नार्यका jour में कशबने के लिएं तो काव और सी नोकता हूँ खब और चाहिए सब्ड़र्त nih के एंद़र में से तो स्टेए सैंद faced दो कि कि जillon मैं यहां किसे से डर करने ही आया हूँ और ना ही नौकरी की तलाश में मैं तो रवी के लिए आया हूँ तो यहां रवी के लिए क्यों आया असल में बात क्या है रवी को मैं बच्पन से पसंद नहीं करता था क्योंकि वो हर कदम पर मुझसे आगे था रवी, सर, पहले मैं आया हूँ न, रवी ब्रिलियन स्टुडेंट है, उसे इतना प्रिवलेज तो देना ही पड़ेगा, रवी, हर साल की तरह इस साल भी तुम्हें कॉलेज में फर्स्ट आना पड़ेगा, all the best, थेंक्यू सर, आप है क्या सर, मैंने आपको पहचाना नहीं, आ परेहा पेरेंट्स को लाने पर हाल टिकट मिलेगी, सर, सुना तुम्हें पेरेंट्स को लेकर आओ, प्लीज सर, जाओ, सर, सर, ब्लैक में खरिदने का कुई चांस नहीं है यहां दो आपको जेल जाने के चांस है, अगर मेरा बाप आप आगया ना, तो मेरी इमेज का क्या ह वो तो पने पास पह नहीं, डर किस बात का concur में, भौवा निका डर में प्रीय आगी अकर उसे ही अपनाया जा यह अपने बापकी आवाज इसब बाद कर था हूं अलो, बुली, बैं गरेश का डैडि बोल रहा हूँ, यह बताइए, आप मेरे आनी पर यह उसे हल टीकिट दोगे, एक्जाम मेरा है या मेरे बेटे का ही है, पर आपके बेटे के सारे कारनामे हमने एक लेटर में ड्राफ्ट करके रखा है, जानता हूँ मेरा बेटा कारनामा क करने में उस्ताध है उसके लिए तो भूलो की माला तयार करने चाहिए और आपने चीफ लेटर ड्राफ्ट किया है उसका बाफ होने के नाते मैं करा उसे हौल टिकेट दे दीजिए वो अपना एक्जाम खुद ही लिखेगा नहीं होगा सर जब तक आप सौयम यहां नहीं आते हम हौल टिकेट नहीं देंगों अरे मैं कब से कह रहा हूं कि मैं नहीं आते हाल टिकेट नहीं मिलेगा यार कुछ नहीं हो सकता बाप को लाना ही होगा पिता जी कहां हो आप इतने बड़े आर्टिस्स को इतना चोटा सा क्यरेक्टर दिया है, मुझे डुपलिकेट बाप बना कर ले जाना चाहते हो, पैसों की जरूरत पर मा को और हॉल टिकेट की जरूरत पर बाप को पददोगे, बेटा हो तुम दोनों जैसा बेहुदा नहीं है, देखो उसे, उसक की तरह लेटा हुआ है, हाई तरी तो, हर कोई अपने बेटी की हमसे ही तुलना करता है, और एक हजार देंगे ना तो तुमसे भी अच्छा मिलेगा, चल, अरे मैं उतने में तो महीं आ जाओंगा, डाउट तो नहीं आएगा, तीस साल का एक्सपरियेंस है, ठ्राय कर देख अरे माबर, शकल से गंगु तेली जैसा दिखता है, तेरी विज़े से इंसे भी मुझा सुनना पड़ रहा है, तू अभी तक जिंदा क्यों है, कहीं जाके ठ्रेन की निच आके मर क्यों नहीं जाता, मर क्यों नहीं जाता, मर क्यों नहीं जाता, मर क्यों नहीं जाता, मर क्य आपका बेटा तो फिर भी ठीक है जड़ा इस गदे को देखिए इसको देखिए कहा है तुम्हारे माबाप नमस्ति सर अचा बैंजी आप इनकी माँ है क्या है आपको भी मुझे पर डाउट हो रहा है सारे यहीं पूछ है आप इतनी अची है तो यह क्यों इतना बिगड़ गया वो पता नहीं भाई साब बेचारे को बच्पन से पिका का प्यार नहीं मेला इसलिए बिगड़ गया आप तो इसके बाप के जैसे है आप जैसा नहीं बाप ही हूँ बदकिस्मति से यह मेरा बेटा है जूरे और तुमाँ बाएगा आप ख्पना नहीं जिसके अब किसकी माँ है वही तो कन्फ्यूजन ने कि मेरा बेटा कौन है तो लेता है अरे तू कहां भाग रहा है पेरी पेडिट तो देता जा चाहिए यह औरे भागता काहा है मेरा पेडिट तो देते जा अच्प्लीज में यह पेमेंट का क्या चक्कर है? क्यों? तुझे किसे ने बुक नहीं किया? हेई सुन, रेकमेंट करूँ क्या, प्रिंसिपल से, हॉल टिकेट दिलवा सकता हूँ दुझे फेल होने वाले हो, हॉल जिकेट किस काम का, वैसे मुझसे कॉम्पटिशन क्यों कर रहे हो? कार के बाजु में साइकल पाक करोगे, तो दोनों सेम हो जाएंगे, क्या? मेरी मानों, इन सब चक्कर में मत पड़ो, मेरे पड़ोसियों इसलिए कह रहा हूँ अपने लेवल के किसी टिकेट ब्लैक करने वाले या गुंडे से उलजना तुम समझ गये ना? मुझ से नहीं हहह हम अब तु विसल मार अगर तेरे सपोर्ट में एक भी आ गया ना तो तु कार और मैं साइकल अगे ना? अगर पड़ाई के लिए भले ही गुरू की जरूरत पड़्टी है लेकिन सीटी मारने के लिए फ्रेंड की जरूरत पड़्टी है एक काम कर किसी से फ्रेंडशिप कर ले सीटी अपने अब बजेगी हाह त्यांक्यू फ्रेंड्स जनो अच्छा वह हौल टिकेट मिल गई तु तु आजा तु नहीं सो दरेगा है ना बच्पल से सोचा था कि कॉल इन पड़ाई करेगा तो सुगर जाएगा लेकिन नालायक तुने पड़ाई का और आमरा करती हियाद आखिए नालायक तुछे मत दंग आ चुका हूँ इस दरह बड़ा हो गया लेकि तुझे बाप की इस्दत की कोई फिक्र नहीं मैंने पहले ही कहा था यह अपने बाप को भी बदल देगा जरूरी थोड़े है कि बाप अच्छा हो तो बेटा भी अच्छा होगा मेरा बेटा कॉलेज जाता था तो तेरा बेटा फिक्चर लेखने पढ़ाई के समय खाना पिना भी भूल जÁता मेरा बेटा और तेरा बेटा खाने पिने के सामने पढ़ाई तुम नहीं बदलोगे अभी देखते जायlen तेरे पैदा होने से पहले लोग मुझे शर्माजी शर्माजी कहकर बुलाते थे, बड़ा नाम था मेरा, पर अब लोग कहते हैं जरा शर्माओ शर्माजी, उस बगल वाले रवी से कुछ सीख, ना लाय कहींगा। और इसी तरह कुछ दिन बीद गए हैं। पूरी फैमिली को लेकर ट्रेन के नीचे लेटना पड़ेगा। देखे, आपके पैसे में जलती दे दोंगा। जब हमारे घर पर पैसे मागने आया था, तब तो कह रहा था कि मेरे बेटे को यू नौकरी मिल जाएगी, यू तुम्हारे पैसे जुका दूगा। अब कहा गई तुम्हारी अकड़ बोलो। अरे ज़रा शांती रखो, पहले ही दिल के मरीज है। जीजा जी, मेरी पत्नी थोड़ी बिगड़ी हुई है, अगर आप पैसे दे दे, मैं इसे लेके चला जाओ। मुझे अपने बेटे पे पूरा विश्वास है, वो जल्दी ही आ जाएगा, आपके पैसे मैं… अब बस भी कीजिए, मुझे बेवकूप बनाना बं कीजिए, पहले ही घर गिर्वी रेकर उसे पढ़ाई के लिए बाहर भीज दिया। या तो वह पीकर मज़े कर रहा है, या तो फिर किसी अवरत के साथ बिल्चर्रे उड़ा रहा है, या तो कहीं मर मरा गया हो। सही, सही कर रहे हो जी जजी, जब पैसे मांगने आया थे तो पैर पकड़ दी, जब चुकाने के बार यह तो कॉलर पकड़ रहा हो। रुगजा, रुगजा, बता तो कहां जा रहा है। अले रे जाने से पहले क्यों टोकती हो मां, अभी के पिता के घर लेंदार आकर जगड़ा कर रहे हैं, एक बाज दरा देख के तो आओ। वो क्या है बेटा, कोई भी किसी के सामने अपनी बेज़ती होते नहीं देख सकता, और वैसे भी वो बहुत परेशान है, उपर से बेटा भी लापता है, अगर तुम्हें मदद करनी है, तो चोरी छुपे करना, धींडोरा पितने की कोई जरुवत नहीं, जानदार, मैंने क अगरी बार कह रहा हूँ, जाना, अपने अच्छा नहीं किया जी जाजी, कहें देता हूँ, चलो, अपने समा उलगा, ऐसे लोगों के घर बर्बादी होते हैं, तुम लो क्या खड़े हो, चलो, यल्दी आओ, बजाओ रहे, रुक्चाओ, क्या बात है अंकल, इस तरह क्यों बेटे हो, अभी आप ही बताईए, कि मैं अच्छा हूँ, या आपका बेटा अच्छा है, बच्पन से जवानी तक अपने बेटे की तारीफ करते नहीं ठकते थे, अब क्या हुआ, क्या हुआ, उस बेटे की खातीर रोड पर आना पड़ा लेकिन मुझे देखिए, मेरे लिए मेरे बाप ने उधारी नहीं की, घर भी गिर भी नहीं रखा, और ना ही आपके तरह रोड पर आए, अभी तो मान लीजिए, कि आपके बेटे रवी से ज्यादा ये गनेशी अच्छा है, बजाओ रे क्या हुआ पिताजी, ऐसे क्यू बेठे हो, आप तो जब भी देखो, उसे देख कर सीको, उसे देख कर सीको, यही गुण गाते थे, अगर मैं उसके नक्षी का दम पर चलता, तो आपको भी उनकी तरह रोड पर आना पड़ता, अच्छा है, आपके साथ ऐसा कुछ नहीं हाथ अटापना, तुम जाए कितरे में बदमाश हो, लेकिन अगर एक दिन दिखाई ने देते, तो मैं बेचेन होट थाँ, वैसे ही अगर किसी का बेटा, छे महने से खायब हो, उसका कोई अता पता ना हो, कि वो सिंदा है या मर गया, तो उस पर क्या भी देगी, किसी के द दुखदर में उसे दिलासा ने देपाऊ, तो उसके आसी मत उड़ा, दूसरों के दुख पर तमाशा देखने वाले, तुम जैसे बेटे को अपना बेटा कहने पर आज मुझे शर्म आ रही है, अब तो इंसान बंजा, सारे लोग जब पेरे खिलाब बोलते थे, तो मुझे लगा कि वो तुझे समझ नहीं पाए, लेकिन आज मुझे पता चला कि मैंने ही तुझे समझने में गल्ती की, आज दोनों मेरी क्लास ले रहे हो, आप चाहते क्या हो, कि मैं जाकर उनसे माफी मांगू, अगर तुझ में इतनी ही समझ होती, तो मेरा जनम धन्य हो गया होता, बस हो गया, ठीक है न, गुट नाइट, रश्मी, रश्मी, चलो चलो, चलते हैं, चलो, इस वक्त कहां जाना है, और कहां, अपने बेटे रवी के पास, रवी के पास, रवी के पास, वो कहां है, पता चला, आज चल गया, मुझे चल्दी से उसे देखना है, चलो, चलो, चल वह लगता है मिल गया अब सॉरी किसलिए वालतु में टाइम वेस्ट सुनिये जी अभी तक रेडी नहीं हुए है कि जटके में पील लेंगे तो दस नियट में उसके पास होंगे मतलब यह क्या है जी कहीं हमारा बीटा रभी उसके जिन्दा रहने की उम्मीद छोड़ चुका हूँ पुलिस में कंप्लेन कर चुका हूँ पेपर में डाल चुका हूँ ना जाने कितनी लाशों को देख चुका हूँ कर्जदारों के ताने सहे जा सकते हैं लेकिन कोई कहें कि तुम्हारा बेटा भी खड़ गया मैं बरताश नहीं कर सकता हूँ वह दुनिया में नहीं है यह सोच मुझे चीने नहीं देती हैं आज के जबाने में भी बेटे का पताना चलना मतलब उसके वापस आने की संभावना नहीं है शायद वह इस दुनिया में नहीं है इस दुनिया में पेरा बेटा पया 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 पैलो पपा पालो पपा, में रवी बुल्रओ पπα? हलो में में रवी बुल्रओ पालो रवी पाले बुल्रggakा रवी ना रही बोल जा हूं अलो पापा रही आपका रहा रही आपको अपका ये शुच्री और रहा है तो थीख थेख थे डरा बेटा ये अपको ये अपापा कैसे है आपके तब्णी कर देता पॉन करने में जाने क्या ना था थे तब क्या हुआ क्या हुआ पापा कुछ नहीं तुम मेरे बचा लिए आप वापस जिन्दा हो गए वापस जिन्दा हो गए बैटा मुझे भी ऐसा ही लग रहा है पापा लगता है वापस यूठाओ मेरा बेटा बहुत अच्छा है हाँ बेटा है कोई वहाँ है है मेरा बेटा सिंदा है मेरा बेटा सिंदा है सुनो दुनिया वालो खास कर इस महले वालो सुन लो मेरे बेटे को घलस समझने वालो ध्यान से सुन लो मेरा बेटा सबसे अच्छा है मुझे अपने बेटे पर फख्र है है गरेश एक बार फिर कहता हूं मेरे बेटे जैसा होने के लिए तुझे साथ जरम लेने पड़ेंगे जाओ रहे है रिवेंज लगता है कल राते से सौरी नहीं का उसी का बदला लिया है जाने दो बेटा रवी तो सही सलामत है न भस हमें और क्या चाहिए हां मुझे रवी का पता लगा नहीं होगा इसलिए उस दिन से रवी को जिंदा रखकर हर दिन मैं ही रवी की तरह उनसे बात कर रहा हूं जितने भी बार मैंने उनसे बात की उतनी बार लगा कि काश में रवी होता तो कितना अच्छा होता एक बात तो मेरी समझ में आ गई जितना प्यार उनको अपने बेटे रवी से है उसके मुकाबले रवी से मेरी नफरत बहुत ही छोटी सी है रवी के माबाब को जिंदा रहने के लिए और उन्हें खुश रहने के लिए उन्हें pass dream ज़रू जरूरत है इसलिए उसी को ढूनने के लिए मैं गाउं से यहां तक आया हूँ उस दिन से ही मैं उसे ढून रहा हूं लेकिन उसका कोई पता नहीं चला क्या बात है आज तक लोगों को दोस्तों और रिष्टदारों के ही कद्र करते हुए देखा है लेकिन तुम तो उसे बचाने आया हो जिस्ते तुम नफरत करते हो तु ग्रेट है यार लेकिन एक बात बता इतने मड़े शहर में उसे ढूनेंगे कैसे पहले हॉस्पिटल चल कर अब जिदेगे पहलों और में इसके प्लाइब करते है कि पेशन का नाम रवी कुमाः रवी कुमार शर्म होगे कि सौरी इस नाम का यहां पर कोई पेशन नहीं है तो ऑग डिकिकन प्रश्रण को पता है कि देखे बॉस्ट इसर। फुटेज नहीं से आसे इस इवेंट को पता है क्या देखे बॉस अब तक मैंने आउट उस तो वे जोकर आपकी मदद की है इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कर पाऊँ पार मेरी नौकरी का सवा ओके थैंक्स भाई इतनी जल्दी ठीक होने का कारण क्या है सद्नी लियो नि इतने उपर से गिरने का कारण क्या है सद्नी लियो नि सब हमारे होटल को सील करने है साइन कर दीजे भरे भाइ तुम दुनू भाईयों को एक काम सुपा था तुम्हाना भाई नहीं करपा और मर गया अब तक मेरा काम नहीं हुआ है अखेर क्या कॉर्ण व्तुम्स अगर मेरा काम पूरा नहीं हुआ तो तुम सब को काट कर लोग्ड़ू रहता है भाई अब जौनता हो कुनों मैं मेरे समने जबादान ता दूंगाई बथी सी पारा जाई यी तिरी जाली मार गारन का शंकर पहलवान बोलनो द्यान से सुनो तुम लड़की पसंद करके शादी करते हैं मना किया तो चीदा ऐसीट फेके ठोगड़ा भी करते हैं अब लोग जुनो ध्यान से समय के शंकर पहलवान बोल रहा हूं मैं अच्छों के लिए चाब बुरों के लिए वुरा हूं अपने लोग इधार आते हैं इंटर्टेंट के वस्ते उनको डिस्टेम नहीं करने का समझें वरना शंकर पहलवान दब भूल खूम गया तो पूरा बस्ती में आख लगटे लगा समझें गया लगता है वो हमें ही बुला रहा है चल चलते हैं वह रूपता मेरी बातो सुन अभे तुर्य उसके लग आद्मियों को मारा था वो तुर्य गूह पांग कर रहे तू अभे उससे पांगा मतले वारा गें तो टुम राई टूप टेगर करनेख रहा जिए घृव पर तक बहुटना उसको जयाए पड़ो के हो रहा है तू? अरे तुम लो खड़ी खड़ी क्या रही हो मैं बताती हूं ऐसा करो, अपने हातों से इसके हात पड़ू समझ में नहीं आता गे, पागल इसके दोनों हाथो को चकड़ो अहां सेक, हम इसे बढ़ी लड़की ओए हो अभी भी एटेस पे जी रही हो, जबकि 2016 चल रहा है लगता है तुम्हें पता निकी और लड़की कोई फर्क ना अगर इसे कुछ हो गया है तो याद रखना तुमलोग पर हमने क्या किया है अरे चल्दी करो, लगता है इसकी जान निकलने वाली है, अरे चल्दी करो मुझे क्या करना होगा, मैं क्या करो? क्या करना होगा? अहां, इसके दोनों हाथों को अपने हाथों में पकड़ दो, आपने पहेंगी, आप आईए यहां पे, ऐसे, बच आईए मिर्गी के बीमारों रिलाज करने माले को अके लिए छोड़ देना चाहिए, चल्लिए हम चल्ते है अई वही द्याँ से देखते हैं कोई भागने न पाए अबे यागए द्माशा देगा जो खड़े कादेगा, चल्ड्डर चल्ड भुण उसको जाफ़, चल्ड चल्ड क्रणे अपने में पाए कि नहिए क्रुलां क्रणे सहारा सहारा तुही मेरे दिल का जो तू मिल गई सिंदगी बिल गई गवारा गवारा न रहना तेरे बिन अब जो तू मिल गई सिंदगी मिल गई ये वादिया ये मासा भी कहता सरा ये सुन ले तो मुझको बना ले अपना फूलों सी सुन्दर है अर्मा तू मेरे दिल का है महमा तू ही है मेरा सपना जीनाना, जीनाना, तेरे विनाब जीनाना जीनाना, जीनाना, तुझ से बिछण के जीनाना मेरे जीवन में तेरी आहती ख्वाब सी लग रही एक पल में ही सौचनां, जीरू आस है जग रही रंग कितने भी जिन्दगी में हो फिर भी हूँ अधूरी आने भर से तेर ये हो गई है पूरी, अब ना हो कोई दूरी शेक्सपियर भी नहीं लिख सकते तेरे मेरे प्यार के भावना प्यार ही समझे प्यार के भाशा दिल ही समझे दिल की ये वेदना जीनाना, जीनाना, तेरे बिना अब जीनाना जीनाना, जीनाना, तुझे से भी छणके जीनाना अरे गड़े, ठंडीत उतनी जादा है निफिर कप क्यो रहा, और तुम्हारी बॉलिस दे दुन्वा क्यों करते हैं, जैसे बट्टी जाल गई हो सुबह सुबह इन बुर्के वाल्यू के घर पर चौकीदारी क्यों कर रहा है एक बार उसे फिर से गले ना लगा लू तब तक लगता है मेरी कर में कम नहीं होगी एक बार फिर लगाएंगा गले इस बार तो बेटा तुझे छोड़ी की नहीं गो अभी मैंने उससे मुला कि अधर मज़ा मेरे भाई माना ही नहीं मेरी बात मैं क्या गुरू हूँ मैं हूँ अब मैं डरा दिया था या कैसा आद्मी है तू भाई तरे हाथ जोड़ रहा हूं उसर मजब बहुत खत्रा है या है सुन यह भाई ठीक है जा कीमा बनके आएगा अंदर से या अल्ला मुझे बचा ले उसे नहीं मैं तो रोमैंस करने आया हूं यहां तो action चल रहा है डरो मत अंदर जाओ कौन हो तुम फातिमा का दूस्ट बुर्का निकालो बुर्का निकालो अगर इसे सच पता चल गया तो क्या हो अगर निकालो ठीक है जाओ दिखाए नहीं देता फिर भी डरार दिये यह बुढ़िया प्रसाद अबे तू यहां क्या कर रहा है अभी गरम गरम कीमा है का उसे बैट कर यहीं खाएंगे समझा अबे यहां कीमा कहा से मिलेगा अपना हीरो बुरका पहन कर हीरोईन से मिलने के आ है और अंदर वाले उसे कीमा बना कर ही बार भेजने वाले है मैं तेरी जाना लगा निशाना शिकर कर लो दिल का मा रोकूं इससे जितना यह दिल धड़के उतना तो पस्या कर जितना नशाचड़ता उतना कोड़ी हो मैं शार मीली थोड़ी सी हो ना खरीली मुझको तो ना आजमा हो गया मैं पागल हो गया मैं खायल गलती हो गई मुझसे मुझे माफ कर दो जब मैंने ऐसा तुमसे कहा तो याद है क्या कहा था तुमने ऐसी गलती तो रोज करनी चाहिए एक बार और आओ ना ए साहरा रुको कौन हो तुम मैं मेरे की दोस्त हूं माझी बुर्का निकालो बुर्का निकालो बुर्का निकालो क्या नाम है तुमारा लगता है पहचान नहीं साहरा माझी जोर से बोलो साहरा माझी और जोर से बोलो साहरा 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 आ गई क्यों कर रही हो ऐसा पता नहीं के कहा मर गया अरे गनेश कहा है यार मिल जा यार वरना हम दोनों का कीमा बन जाएगा जल्दी आने मेरे भाई साहरा मुझे ही ढूड रही हो ना कल जो गलती हमसे वहीं करनी है ना तुम्हें कल की गलती बहुत अच्छी लगी इसलिए मुंडी हिला रही हो ना घर में हम दोनों की सिवा आज कोई नहीं है आ जाओ अला मुझे भूदा पहुत अला जाओ अला जल्सेटन का अले को से अले किम अला जो आ प्लेटन की ड记有 मैं दो इस को मुझे चौहलू हो गरी सियरा उनलो जोने मुंदा पहुत अला हुत अब साहरा क्या है बे बोल रही है बहुत अच्छा लग रहा है एक बार फिर से कहो ना क्या है बे अब क्या मीठी जुबान है तुम फिर भूल गई कल तुमने कहा था आधा अधूरा काम हुआ फूरसत बिलेगी तो अच्छे से करेंगे आधा देरा काम कॉंचा भें ते नी तो जर्णा देरास में इसल जरू पिसने वालिये यह कांच आग्या अगर वहार निगला तो वो मुझी नहीं चोड़ेगा था खुबा तो यह सांड खड़ा है लग्ताय को यारा है अच्छाल में हट निगल साहरा भौए! हंडो math और च्रोच κण चौचोच पर नहीं, आना नहीं आना नहीं, आना नहीं आना नहीं वत हमेतだけ भी में से औरनना कोई है कोई नहीं है अब बंद भी कर आपना रोमांस यहां और देर रुके तो हम बहुर किसी को प्रा मुद दिखाने लाइग भी नहीं रहेंगे जल्दी बाग आजा यार चलना मेरे भाई फिरोसकार नौचवानों को बेवकुप बनाया नौकरी का जहासा देकर हो चुके हैं फराण सुनने में आया है लोगों से बहुत सारे पैसे लिये थी जीजा कीवा ड्रेनुटा नाथिस्ट कमान हग मी खग ही चाहिए टेच काफी नहीं नो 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 लेडीज को हग करना ही चाहिए कमान इतने सारे नंबर्स यह माजरा क्या है तुम्हारी सोशल साइट तो बड़ी लंबी चड़ी है एलेक्शन में पार्टिसपेट क्यों नहीं करते सीधा एमेले बनोगी इस टाइम पर पेपर शहर में तीन नौजवानों ने आत्मात्या की पता चला है कि यह नौजवान नौकर मुझे का और जनम क्यों ना लेना पड़े हम भूद बन कर तुम्हारा पीचा करेंगे और तुम्हें इसी तरह डराते रहेंगे यह डरना क्या होता है इसी को डर कहते हैं तुमने तो सच में मुझे डरा दिया हाहाहाहाहाहा उद कभी मजाद नहीं करते हम तुम्हारा पीचा कभी नहीं चोडेंगे महत्रे थोड़ी कॉस्मिक एनर्जी लेता हूँ लेता है मैं कम्सोर पड़ रहा हूँ यह क्या है भाई तुम सब जिंदा हो तो तुम लोग मुझे क्या चाहते हो और अगर नहीं दिखे तो मनीन गालिया देंगे ज्यादा फ्रस्टेट होने पे कहेंगे जिसे पाप की आयप फल वही भुख देगा ये कहकर अपने अपने रास्ते निकल जाएंगे और फिर होगा क्या खेल खतम पैसा हजम तो मस तरा हो कम से कम इन तीनों के पैसे तो वापस कर दो पिघलती हुई आइसक्रीम और ढ़लती हुई उमर और पोसानी के पास आने वाला पैसा कभी वापस नहीं होता नहीं मिलेगा इदर आजाओ इदर आजाओ चल अब बताओ केर में चाहिए, अपोलो में चाहिए या येशोदा में चाहिए अरे ये केर अपोलो या ये शोदा में भेजने लाइक है क्या इसे सीधे करमेंट हॉस्पिटल में भेजते हैं याद रखना तेरा थोबड़ा बिगाड करक देंगे हम लोग समझा समझ गया है राजा तुम समको कैश ही चाहिए ना कैश नहीं चाहिए इंफोरमेशन चाहिए ये काम मिलेगा कि अविर ने इंफरमेशन चाहिए ये काम मिलेगा किसे बार रहे हो तुम यहां भी आकर जगणा शुरू करती है तुम कभी नहीं सुद्रोगे वर्वाप आप बोलिये त्रगरे ओसोगे तुमारा बेटा यहां शेर में गुंड़ा कर दी करना है विजद निलाम करकर रख दिये तुमारी एक काम करो, वो तुम्हारा बेटा नहीं है, ऐसा पेपर में निकलवा दो नहीं तो उसके लफड़े के चकर में कहीं तुम ही न जेल जाना पड़े रवी, कहा हो बेटा? पापा, मैं आउट ओफ स्टेशन हूँ हर बार ऐसे ही कहते हो, कम से कम इस बार जल्दी आजाओ अपनी मा के लिए मैं जल्दी आजाओंगा पापा तुम्हारे मामा की तबिये ठीक नहीं है, इसलिए हम लोग यहां शेहर में आये हैं अरे वो रास्ते में गड़ेश मिला था, वो किसी से जगड़ा कर रहा था उसको तो आप जानते हैं ना पापा, वो बचपन से ही आसा है अचा चलो छोड़ो उसे, तेखो अगर वो तुम्हे मिले तो उसे उसे बिलकुल दोस्ती बत करना ठीक है पापा, मैं गणिश से दोस्ती नहीं करूगा, ठीक है ना? अगर तुने दुबारा मेरी बेटी का पीछा करनी की कोशिश की तो तु अपने आपको खातम समझ, एए, छोड़ दे इसे करोड़ों के दिमांड की सिर्फ प्यार करने के लिए बोला ना? बगवास बंद करो, कभी मेरी पीलिंग्स जानने की कोशिश की है तुमने, आवारों की तरे मेरा पीछा कर रहे हो, मैं कौन हूँ किस प्रॉब्लम में हूँ, मेरे बार में क्या जानते हो तुम अरे हरे एक के जीवन में समस्या तो होती ही है, तो इसका मत्रब यह नहीं कि हम अपना खाना पीना चोड़कर बैट जाएं, उसी तरह आपना प्यार भी तो नहीं छोड़ सकते है ना, डालिंग्स अब इसे मैं कैसे समझाओं एक बार आई लव यू कह दो ना, जिंदे की भर साथ देता रहूँगा, बोलो ना, अभी भी मान नहीं रही है, और मुझे व्रोना आ रहा है, अरे मा, देखो ना, यह मुझे भ्यान नहीं करते हैं कि बेच्न समेर साथ और मुझे भर से मुझे भर्रो मान … कर दो कर दो कर दो आप सूर वा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो स्पिसा गपाल जलग दो पो में से जाँ इ हूह कर लो जो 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 कि अ कोब है एक आए को जो जो कि आए कि आए अर्थ बार! अलो, एक्सुट मेरोका। अरू लाने के लिए गातो आईब राया काया, लब बार रो! अजब आऎा! बोलो आय भी देये हाई इर यशो? अर यशो गुट चुट चुट प्युट वस्तुट ग्यापल जोह्याब यापल प्रॉब्लम के बीच में मत खसिट सीधे सीधे छोड़ दे उसे तब मैं तुझे माफ कर दूँगा छोड़ उसे प्रॉड़ा तो क्या करेगा प्रॉड़ा इसको प्रॉड़ा इसको छोड़ा रही अकार इसको चल्दी अहाँ जाँ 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 अचेत अपहे अभाँ किस जाँ जाँ पीचे अरे ब्रेंडलेस फेलो वो हमारे आजमी को टोभी पैना रहे है तेख के वारो गार जुद्खें आजमी को सकतिकित प्रवक श्योंकर संदसे केरिस्ट के बि Hebrew एह! आरा, आम्योंकि किसेह सत्तों, थेत्तनलेet हुआ है को अने भो पादाने भूख बाताने मिला रहे हुआ नहीं मिला भाई कौन है वो बसने मेरे भाई को मारा भाई पोछ रहा हूँ कौन है वो नहीं पता भाई यह तो हाँ सब ठीक है सब लोग यहीं है ना ठैंक गड़ राजा अगर हमें इस मुसीवच से बचना है तो हमें इमिडियेटली एक यग्य करना होगा क्या हुआ हुआ क्या जिस आदमी को हम लोगों ने मारा था उसे एक और आदमी ढूंड रहा है और वो कौन है मुझे नहीं पता तुम में से किसी ने उसको नहीं देखा देखा किस ने देखा पता नहीं अच्छा इवाँ अब तो बता दो रवी कहा है बाइक रोको क्यों रोकते हूँ या कुचंग एई मेंटल रुक जाओ रुक जाओ डोजाश्मी और लीमी अलोण रवी कहा है कौन रवी मैं किसी रवी को नहीं जानती रुको मैं जानता हूँ कि तुम रवी को जानती हो सर कंड गेमरा जूम कीजिए अज जूम एच्छा और मैं यह भी जानता हूँ कि तुम मुस्लिम नहीं हो प्लीज अब तो बता दो के रवी कहा है प्लीज पता दो ना मुझे उससे बचाना है उसे मारने आये हो या बचाने आये हो तुम किसे पता अरे एक मिनिट रुको सुनो दो अगर मारना होता ना तो बचपन में ही उसे मार दिया होगा रवी को मैं बचपन से जानता हूँ वो हमारा पडूसी है कम से कम अब तो बता दो के रवी को क्या हुआ है मेरा नाम शालिनी है मेरे पैदा होते ही माचल बसी पापा का नाम सत्यप्रसाद अमेरिका में Economic Development Foundation में हैट के रुप में काम करते थे डिटायमेंट के बाद अपनी देश के लिए कुछ करना चाहते थे इसलिए मुझे लेकर इंजी आये यहां की economic problems और students की समस्याइं इतनी थी कि वो नहीं चाहते थे कि उन्होंने जिन problems को face किया है को यह और उसे face करें इसलिए उन्होंने एक decision लिया Dear friends, हमारे देश में हर रोज literacy बढ़ रही है सोच के हम बहुत खुश होते पर सिर्फ literacy बढ़ने से देश की भलाई नहीं होती इसके साथ ही बढ़नी चाहिए standard of living यह आप सबका हक है But what is happening here Computer student को नौकरी मिलती है data operator की MBA student नौकरी कर रहा है telephone operator की और एक lawka student कोर्ट में आज mediator का काम कर रहा है जिसके पास कोई योगेता नहीं है वो बड़े post पर बैठें I was sad I was frustrated I was angry इस system को इस system को बदलने के लिए मैंने अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक विद्याले का निर्मार किया जिसके द्वारा मैं सिर्फ एक ही चीज कर सकता हूँ आप सब यहाँ जो भी पढ़ाई करें उसे ध्यान में रखकर इस दुनिया में आप सबको नौकरी दिलाना यह मेरी जिम्नदारी है Congratulations Thank you sir Thank you sir Thank you sir Thank you sir All the best I am so grateful to you sir यह institution मेरे लिए parents की तरह है sir इस institute में पढ़ने के बाद students कितने पैसे बनाएंगे यह तो नहीं पते पर इस पढ़ाए को business बनाकर हम बहुत पैसे कमाएंगे रवी रवी सर क्या बात है सर आपने हमें नौकरी तो दे दी पर आपके दोस्त हमसे पैसे ले रहे हैं क्या अंने उने पास लग दिये हैं लेकिन उनको और शी एए एए STOP IT STOP IT WHAT IS THIS TAKE BAK GO PLEASE GO Biji what the hell is happening here Here I'm making it profitable man I won't despair you एवन आई ओर्ट एक उट्टीएू मेरी पापा ने सोचा कुछ और हुआ कुछ और हुआ कुछ और जिन पर भरोसा था उन्होंने मीरी गडो कर दो करें एफ सर अब्रप्षी को कर दो कर दो यहां पर साइं कर और यह सब मेरे नाम कर यह संस था विरोजगार लोगों की आशा है जिसे मैं तुझ जैसे कमीने को नहीं दू तू चाहे जितनी भी कोशिश कर ले मैं साइं नहीं करूँगा डाड़ी शालिन leave her leave her leave my god run away from here please listen to me get out बीजू, इंस्टिटूशन का चेयर परसन, बाउर आफ है टाउनी, कौन है पता है तुझे, शालिनी, राणी, तभी मैंने रवी को मौत से लड़ते देखा, और उसके उपर मैंने पुलीस केस कर दिया, बाद में पता चला कि पुलीस अबो, दोनों मिलकर मुझे उपर कर रहे हैं, शालिनी, क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ तुझे, और तब से उन शैतानों से बचने के लिए, मैं इस हालत में रह रही हूँ, और मैं तब से इसी इंतजार में हो कि कोई न कोई रवी को ढूनता हुआ ज़रूर आएगा, तुम इतने दिनों से मेरा पीछा कर रहे हो, तुम मुझे लगा कि तुम मुझे से प्यार करते हो, और तुम तो यहां रवी को बचाने आये हो, मैं यहां रवी के लिए आये हूँ, यह जितना सच है, उतना ही सची है कि मैं तुम से प्यार करता हूँ, जबी कहा है तो क्या हाल राजा इस जफा को सब कुछ पता है उस गनेश से इसी ने मुझे मिलवाया था कौन है ये बंदर? कितनी बार पूछोगे मैं कौन हूँ? परिशान कर दिया तुम लोगोंने मैंने बताया ना तुम्हे मैं दूसरे क्रे से आया हूँ एलियन हुमे अरण बर गया राजा यहां कॉमेडी शो चल रहा है मुझे शालिनी चाहिए वो गनेश के पास है वो गनेश कहां है वो गनेश कहां है यह इस राजा को पता है तब ही तो इसे उठा कर लाए है जा कर उस शालिनी और गनेश को ढून कर लाओ वरना मैं इसे जान से मार दूँ वो काम है राजा उसको रवी चाहिए और वो भी जिन्दा अगर शालिनी यहां आ जाती है तो सब कुछ सेटल हो जाएगा मैं तुमारे पहर पढ़ता हूँ कुछ तो मदद करो राजा कम यह कम यह कम यह कम यह डाइग्नोसिस डाइग्नोसिस इंटर्डियल डाइग्नोसिस एक्सरे इस कमिंग अड़ एमारा इस अलसू कमिंग एक्सरे कितना शाती राजमी है तू दिमाग में सिर्फ खुराफाती है कोई से यहां से लेकर जाओ आगे मताना तुम लोग मुझे क्या मारोगे तुम्हारे हाथ उठाने से पहले ही वो गनेश तुम्हारा बाजा बजा देगा अरे वो आगी में आगे इसने सही कहा था तुम यहां जरूर आओगे शालेनी कहा है जाओ शालेनी को यहां लेकर आओ वरनाई से तुम्हारे सामने ही जान से मार दूगा वो मेरे आने से पहले ही कर देना चाहिए था अब थोड़ा मुश्किल है शरीर में ढंकी हड़ियां भी नहीं है आखिर क्या सोच कर यहां आए मारने के लिए तो अंदर दम होना चाहिए हड़ियों के कोई जरूरत नहीं होती एई मैं बेसिक तीन जूल्स को फॉलो करता हूँ अगर सामने वाला बिकाव है तो खरीद लो अगर वो डरता है तो डराओ और अगर ये दो काम ना है तो मार दो बोल तेरी क्या चॉइस है लगता है डायलोग से ही पका देगा अरे चॉइस की बाद छोड़ दो मुझे खरीदने के लिए तेरे पैसे डराने के लिए तेरे आदमी और मारने के लिए तेरा सामन बहुत कम पड़ेगा मेरे हाथों मरने के अलावा तेरे पास और कोई आप्शन नहीं है लगता है तेरे अंदर चर्बी बहुत है चल इसे बचा कर दिखा कर दो कर दो कर दो कर दो कि अएवारे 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 कि इतले ही दोसर तुझे ही तो खोज रहा था मैं, जल्दे करोंगह Ivy बारां, चट कर अज बतले ही अँ प्रुमिस Ms 2 य्रुमिस य्रुमिस व्रुमिस कर दो दो और रहाँ होता वार्टर! और रहाँ हो जए होगा! उखखवाँ हो तो! वैँ! उाँ! ठाँम्टे हो उगाँ! Hike शाराइए हो एक जड़ते जडिए रहाँछिता है Я थे आएँपा एक जड़ते जड़ते आज़ते हैं और युटते हैं वो रहा वेंकटेश क्या है वेंकटेश वेंकटेश अब तक अब तुमारे थाभ तुमारे ठीक है जी जी अभी अच्छा हूँ यह लीजे पचास हजार रुपए यह असल है या ब्याज इसे किस खाते में अज्जस करूं भाई साहब ना असल है ना ब्याज बस इसलिए दे रहा हूँ कि आपके काम आजाएंगे बीटे को बताया तो उसने भिजवा दिये पचास हजा उसके लिए मैं आज भी शर्मिन्ना देखो वेंकटेश जरूरत इंसान से बहुत कुछ करवाती है अब वो अच्छा हो या बुरा हो यह सोचने का वक्त कहां रहता है अब मेरे बेटे ने भेजा तभी तो आपको दे पाया ना चलो तुमारा बेटा अच्छे से कमाने लग तुमारी इज़त तो बच गए मुझे बहुत खुशी हो कौन है आप लोग यह हमारा बीटा रभी है यह पिछले छे महने से कोमा में है सही समय पे गनेश ने से एडमिट कर दिया अभी यह पहले से काफी बहुत क्या बात कर रहे हैं आप यह मेरा बेटा है रोज में इसे फोन पर बात करता हूं आप देखिये ऐसी कौन सी बात है पापा? मैं मिलना चाहता हूँ, तुझे कोई दिक्कत है क्या? बात वो नहीं है पापा, ओफिस में आज बहुत काम है, मैं कल मिलूँगा आपसे देखो बेटा, तुम्हारी माँ बहुत परिशान हो रही है, सिर्फ दो मिनिट के लिए मिल लेना ऐसी बात नहीं है पापा, दू मिनिट के क्या बात करते हूँ, मैं एक महिना चुट्टी लूँगा और आपसे मिलना आओँगा तु जल्दी से जल्दी आ जाना बेटा जरूर आ जाओंगा पापा है, मैं तुसे कहना भूल गया कि वो गनेश इसी सिटी में घूम रहा है तुम किसी भी कीमत पे उसे दोस्ती मत करना बेटा हाँ, बिल्कुल फिक्र मत किजिए पापा अच्छा जी अच्छा है तुझे हमेशा गलस सबस्ता था मुझे माफ करता है यह आप क्या कह रहे हैं नहीं बेटा तुम यहां से सोचते हो और हम यहां से बस्याई अंतर है हमें कर अच्छा साथ से झाल झाल गनिश मुझे भी सीटी बजाना सिखाओ गए ॱॱॱॲॲॲॲॲॲ इधम खौॲॲॲॲॲॲॲॲЩ र्यधम ॱॹॉ। झाल झाल झाल